नमस्कार इंजिनियर राजुत अबड़ी चैनल में आप सभी का स्वागत है आज हम राजमा मसाला बनाएंगे इसके लिए मैंने राजमा को साफ करके आठ गंटे के लिए पाणी में भीगो के रखाता अब आठ गंटे हो चुके है उसे मैंने फिर से अच्छी तरह से धुया है और इसे मैं कुकर में तीन सिटी दे के पका के ले लूँगी कुकर में तीन सिटी या दे के हमने राजमा को बॉल करके लिए है और यहां हमने तीन पड़ी प्यास कट करके लिए है दो टोमेटो कट करके लिए है एक इंच अधरग और पांच लसुन की कलिया भी काटके लिए है एक बड़ा अलू काटके दोके पानी में रखा है यहां हमने मसाले में काशमेरी लाल पाउडर ली है मिर्च पाउडर लाल मिर्च पाउडर ली है और संडे श्पेशल मसाला लिया है एक एक चमच से कम और कीचन कींग मसाला देड़ चमच लिया है गरम मसाले में हमने 6 काली मिर्च ली है, 2 लॉंग ली है, साबुद धन्या ली है, थुड़ा सा, सोप ली है और थुड़ी सी दालचिनी ली है और स्वादा नुसार हम नमक भी लेंगे बरतन में हमने 6 टेबल स्पून तेल गरम करने रखा है इसमें हम कटा हुआ प्याज डालेंगे प्याज नरम हो चुका है अब हम इसमें टोमेटो डालेंगे अच्छी तरह से मिश्वी करेंगे प्याज और टोमेटो नरम हो चुका है इसमें गरम मसाले डालेंगे अधरप और लसुमे डालेंगे मिक्स कर लेंगे दस मिनित हो चुके है अब हम गैस बंद करेंगे और इस प्याज और टोमेटो को मिक्सर में अच्छी तरह से पीस लेंगे ठंडा खरके प्याज और टोमेटो को मिक्सर में डाला है इसे हम पीस लेंगे अब फिर से परतन में दो टेबल स्पून तेल डाला है इसमें हम प्याज डालेंगे और भून लेंगे मसाले डालेंगे और प्यास के साथ भून लेंगे कटा हुआ आलू पानी के साथ इसे डालेंगे आलू पक चुके है इसमें हम उबला हुआ राजमा डालेंगे पिसा हुआ टोमेट और पैच का मिश्रन भी डालेंगे स्वादा अनुसार इसमें हम नमक डालेंगे मिक्स करेंगे और पांच मिट पकने देंगे पांच मिट हो चुके हैं हमारा राजमा तयार हो चुका है अब हम गयास बंद करेंगे राजमा मसाला सोर किया है अगर हमारा वीडियो पसन्द आया हो तो लाइक कीजी, शियर कीजी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजी विडियो देखने के लिए धन्यवाद